हाय गाइस, इस वीडियो में आपका बहुत ज़्यादा स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने iPhone में नेटवर्क इशू को कैसे फिक्स कर सकते हो। अगर आपके फ़ोन में भी Low network issue है या फिर एक बार या सिंगल बार रहता है सिग्नल में, सो आप इसको कैसे फिक्स करोगे। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं, ये है मेरा iPhone 14PRO मॉडल और इसमें मैं काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर रहा हूँ कॉल्स के दौरान दौरान या फिर इंटरनेट के रिगार्डिंग। सो दोस्तों, आपको करना क्या है, सबसे पहले ना अपने फ़ोन की सेटिंग में जाओ और कुछ आपको मैं सेटिंग्स परफॉर्म करवाऊंगा, आपको वो करनी है। सेलुलर डेटा वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करो। यहाँ पर आपको सेलुलर डेटा ऑप्शंस दिख रहे हैं, इसको रोमिंग के ऊपर क्लिक करो। यहाँ पर आपको वॉइस एंड डेटा ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इसको आप एल टी ई के ऊपर सेट करो या फिर फाइव जी ऑटो के ऊपर। अगर आप फाइव जी मोड यूज़ कर रहे हो तो आप फाइव जी ऑटो को सिलेक्ट करो। अगर आप L T E like four G use कर रहे हो तो इसको एल टी ई के ऊपर ही रहने दो। अगर आप दोस्तों यहाँ पर फाइव जी ऑन, अगर आप फाइव जी यूज़ कर रहे हो और फाइव जी ऑन के ऊपर रखोगे हमेशा, तो क्या होगा कि जिस जगह पर रेंज नहीं आती सिग्नल्स की, उस जगह पर आपका फाइव जी नेटवर्क काम नहीं करेगा और वो सिम कार्ड बंद हो जाएगी उतनी देर के लिए। सो इसलिए अगर आप इसको ऑटो के ऊपर रखोगे तो वो फोर जी और फाइव जी के ऊपर शिफ्ट होता रहेगा नेटवर्क्स के हिसाब से, राइट। सो आपको अपने हिसाब से इसको सेट करना है कि आप फोर जी यूज़ करते हो या फाइव जी यूज़ करते हो। अब बात करते हैं वाईफाई कॉलिंग की। लेट एज्यूम कभी-कभी हम अपने ऑफिस की बिल्डिंग में होते हैं या कभी-कभी हमारे घर पर कुछ ऐसी जगह है जहां नेटवर्क नहीं आता और हमारी वहां पर कॉल ड्रॉप बहुत होती है। सो आप क्या करो दोस्तों, वाईफाई कॉलिंग को ऑन कर लो। इससे क्या होगा कि लेट एज्यूम आपका जो फ़ोन है ना वो वाईफाई के साथ कनेक्टेड रहता है और उसके बाद में आपका जो फ़ोन है ना वो आई बिलीव नेटवर्क कम लेता है, सिग्नल वहाँ पर कम आते हैं, राइट, जिस जगह पर आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हो। सो, आपको वाईफाई कॉलिंग से क्या होगा कि आपकी जो कॉल के सिग्नल कट रहे हैं ना वो वाईफाई से फिक्स हो जाएंगे। वाईफाई आपकी हेल्प करेगा आपकी सिम, आपके फ़ोन को, ताकि वो बढ़िया से आपकी कॉल काइंड ऑफ कम्युनिकेशन हो पाए, कॉल कंप्लीट हो पाए। सो, अब बात करते हैं नेटवर्क्स की। सो, दोस्तों, जैसे मैंने वाईफाई कॉलिंग ऑन की, मेरा फ़ोन का वाईफाई कनेक्टेड है, उस, उसी के बाद आप देख सकते हो तीन बार्स हो गए। सो, चौथा तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप जब आपको ज़्यादा इंटरनेट की ज़रूरत है और आपका इंटरनेट काम ही नहीं कर रहा, सो दोस्तों आप दो चीज़ें कर सकते हो। सबसे पहले आप अपने फ़ोन को एयरप्लेन मोड के ऊपर सेट कर लो और उसी के बाद में एयरप्लेन मोड को बंद करके दोबारा यूज़ करो तो आपका इंटरनेट पहले से ज़्यादा बढ़िया काम करेगा। सेकेंडली, आप अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर सकते हो। रीस्टार्ट करने से आपका फ़ोन एकदम से फ्रेश स्टार्ट लेगा, बंद होके चालू होगा, जिसके कारण आपका जो फ़ोन है ना वो बढ़िया पावर दे पाएगा मॉडम को और मॉडम आपको नेटवर्क देकर सही से प्रॉब्लम आपकी सॉल्व करेगा।
सो, अगर आपको दोस्तों चेक करना है कि किस अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती सो आप क्या करो कि अगर आपके पास आपके फ्रेंड्स के साथ अलग अलग सिम कार्ड्स हैं, जैसे आपके पास जियो है, वोडाफोन है या एयरटेल है, सो आप देखो कि कौन सी सिम कार्ड के ज़्यादा बढ़िया नेटवर्क आ रहे हैं मेरे एरिया में। अगर आपके घर पे जियो के ज़्यादा बढ़िया नेटवर्क आते हैं और वोडाफोन के नहीं, तो आप जियो में स्विच कर लो ताकि आपकी जो सिम कार्ड की प्रॉब्लम है ना, नेटवर्क इशूज़ हैं, वो फिक्स हो सकें। So this was the video, कैसी लगी do let me in the comment section. Thanks for watching, thank you so much guys.